Hello friends, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RRB NTPC का जो लेवल, एक मिनट में आप कलर यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ, लेवल सिक्स और फोर का जो साइको टेस्ट था, स्किल टेस्ट था, उसकी जो डेट है वो आ चुकी है। और ntpc की जो टाइपिंग है बचे हुए लेवल्स के लेवल फाइव और टू के लिए, तो वो कब तक होने वाली है, और जो स्किल टेस्ट इसके अंदर होगा लेवल सिक्स और फोर के लिए, उसका टी स्कोर किस तरीके से काउंट होगा, इस वीडियो में हम इन सभी चीज़ों पर बात करने वाले हैं। और साथ ही ऑफिशियल नोटिस जो जारी किया गया है उस पर भी हम एक नज़र देखने वाले हैं। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिस है और इसके अंदर बता दिया गया है फर्स्ट पॉइंट के अंदर the list of candidate shortlisted computer based aptitude test जो है आपका पब्लिश्ड इन ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है आपका कर दिया जाएगा। एप्टीट्यूड टेस्ट जो है आपका 30 जुलाई 2012 2022 को कंडक्ट कराया जाएगा और ये एक ही दिन होगा। CITY INTIMATION और जो है आपके 20 तारीख को, और जो एस सी एस टी के ट्रैवल पास हैं वो 20 जुलाई को आपको मिल जाएंगे। वहीं अगर बात करता हूँ कॉल लेटर आपका कब डाउनलोड होगा, तो एग्ज़ाम 30 तारीख को है तो आपका 26 तारीख को कॉल लेटर जो है डाउनलोड हो जाएगा। वहीं इसके अंदर सेवन्थ फिफ्थ पॉइंट में लिखा हुआ short listed candidate for CBAT should produce should produce the vision certificate in original in the prescribed format, यानी कि जो इन्होंने फॉर्मेट दिया हुआ था उसके अंदर आपको विजन सर्टिफिकेट को सबमिट करना होगा जब आप अपना CBAT का एग्ज़ाम देने जाएंगे। और इसके अंदर भी same Aadhaar linked biometric verification होगी आपकी। और candidate are advise to refer only the official website, वो बता दिया गया है कि कैंडिडेट जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर ही अपना ध्यान रखें, इधर उधर की वेबसाइट पर ना रखें। तो ये ऑफिशियल नोटिस हमने देख लिया है। आपका 30 तारीख को एग्ज़ाम है और 26 तारीख को आपका admit card आ जाएगा। वही बात करेंगे ट्रैवल पास वगैरह की, तो 20 तारीख को एस सी एस टी के आपके ट्रैवल पास जो हैं डाउनलोड हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि टी स्कोर आपका किस तरीके से काउंट होता है। देखिए साइको टेस्ट जो है CBAT जिसे बोलते हैं, स्किल टेस्ट भी इसको बोल सकते हैं, स्किल टेस्ट।
क्योंकि इसके अंदर आपके पाँच या छः सेक्शन होते हैं और सभी में आपको अलग अलग क्वालिफाई होना पड़ता है। पहले इसके अंदर एक सेक्शन होता है जिसके अंदर आपको shortest path shortest path को फाइंड करना होता है। दूसरे के अंदर आपको ऑड जो वर्ड होते हैं, ऑड वर्ड जो होते हैं उनको काउंट करना होता है। उसके अंदर एक सीरीज दी हुई होगी, या फिर मैं आपको पहले शॉर्टेस्ट पाथ का बता देता हूँ। जैसे इस तरीके से आपका चार्ट बनाएगा वो, तो आपको बताना होगा A B C D E F G H I J K L M N, तो उसने पूछा होगा और यहाँ पर उनके गेट लगे होते हैं। तो इस तरीके से आपको शॉर्टेस्ट पाथ बताना होता है इन गेट से अलग। और वहीं अगर मैं बात करता हूँ कि ऑड जो नंबर होते हैं उनको कैसे, वो ऐसे लिखा होगा उसके अंदर, तो आपको बहुत सारे लिखे होते हैं, बीस या बीस या पंद्रह के आसपास आपके नंबर लिखे होते हैं, तो आपको ऑड नंबरों को ऐड करना होता है और आंसर अपना देना होता है। वहीं इसके अंदर एक जो होता है, एक इसके अंदर लॉजिक गेट का होता है, और जो बाकी के दो या तीन सेट होते हैं उसके अंदर एक ऑड ऑड फिगर को, ऑड जो फिगर होती हैं उनको छाटना होता है। इसी प्रकार से आपके पाँच या छः जो हैं वो होंगे और इसके अंदर आपको दस मिनट, किसी किसी सेक्शन में दस मिनट और किसी किसी सेक्शन में आपको आठ मिनट का समय मिलेगा। प्रत्येक सेक्शन के सबमिट होने के बाद आपको दो मिनट का जो है रेस्ट मिलेगा। उसके बाद आपका जो है नेक्स्ट जो पार्ट है वो एप्लीकेबल या आपके सामने आ जाएगा। अगर किसी भी सेक्शन में या किसी भी पार्ट में आप फेल हो जाते हैं तो पूरे सीबीएटी में आपको फेल माना जाएगा। बहुत चांसेस होते हैं सीबीएटी में फेल होने के, क्योंकि सीबीएटी टोटली फॉर स्पीड का खेल है। आपने अगर वहाँ पे अपने माइंड को स्थिर रख लिया, स्पीड दिखा दी, तो आप पास कर जाएंगे। अगर आपका माइंड थोड़ा सा भी इधर उधर हो गया, जल्दबाजी में हो गया, तो आप सीबीएटी पास नहीं कर पाएंगे। तो ये आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। अगर आपने प्रैक्टिस की हुई है तो आप इजीली कर, कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस थोड़ी बहुत की है तो आप डेफिनेटली जो है साइको टेस्ट में फेल हो जाएंगे। ये तो रही साइको टेस्ट की बात। अब मैं बात कर लेता हूँ ntpc का जो आपका typing date है, ntpc की जो आपकी typing date है वो आपकी कब तक आ जाएगी। तो जाहिर सी बात है कि बीस जुलाई तक आपका जो है रिज़ल्ट अनाउंस हो सकता है या उसके बाद, लेकिन 30 से ये लेकिन 25 से पहले आपका रिज़ल्ट जो है ntpc का आ जाएगा। उसके कहीं जैसे कि 30 जुलाई को आपका जो है CBAT है, तो 15 अगस्त तक जो है आपकी टाइपिंग की डेट जो है वो आ जाएगी, क्योंकि इन्होंने पहले ही कहा था कि जो अगस्त या सितंबर है, अगस्त या सितंबर उसमें इनको ज्वाइनिंग लेटर जो है वो देना है। तो ये अपनी भर्ती प्रक्रिया को काफ़ी तेज़ी गति से करने के लिए ये सब चीज़ कर रहे हैं। तो आप तैयार रहिए, अगर आपका टाइपिंग में है चांस बन सकता है तो आप टाइपिंग भी कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपने अब भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.